नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, सभी भविष्य के भावी अध्यापकों का जोरदार स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर मनोविज्ञान में आज आपके दिमाग को चेक करने वाले हैं टॉप 30 क्वेश्चन। ध्यान दीजिए, टॉप 30 क्वेश्चन कर यहाँ पर हम करा रहे हैं और आपको मनोविज्ञान में कम से कम 20 का स्कोर लेके चलना है। तो पहले तीन क्वेश्चन जो आ रहे हैं इस वीडियो में वो आपके बिल्कुल दिमाग को चेक करेंगे और बाद बाकी 27 क्वेश्चन है वो दिमाग और प्लस आपकी योग्यता यानी आपने अभी तक क्या पढ़ा है। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। प्राथमिक विद्यालय, तीन क्वेश्चन थोड़े से हार्ड हो सकते हैं। प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे। क्या सीखेंगे? आपके पास है ऑप्शन चार। प्राथमिक, समझ रहे हो ना मेरी बात, जहां शिक्षक एकाधिकारवादी है और स्पष्ट आदेश देता है कि क्या किया जाना चाहिए, जहां मूल रूप से पढ़ने लिखने और गणित की संज्ञानात्मक कुशलताओं पर ही ध्यान केंद्रित करना है या बल दिया जाता है, जहां शिक्षक सारे अधिगमों में आगे होता है या और जो है विद्यार्थियों से निष्क्रिय रहने की उपेक्षा करता है, जहां उनकी संवेगात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है और वे अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है, इस तरीके को आपको मिलते हैं पाँच सेकंड। आपके दिमाग को ये चेक करेंगे क्योंकि इस बार ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे और बड़े-बड़े स्टेटमेंट और आपको टाइम मैनेज करना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भैया पहले का चौथा हो जाएगा। काउंट करते रहना कि, कितना जो है हमने अभी तक सही किया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन। एक बच्चा, बिल्कुल दिमाग पर है, एक बच्चा खिड़की के सामने से एक कौवे को देखता है, उड़ता हुआ देखता है ऊपर, और कहता है कि एक पक्षी, बस इतना ही कहता है। क्या कहता है? एक पक्षी। इससे बच्चे के विचार के बारे में क्या पता चलता है? क्या पता चलता है भैया? वो एक कौवे को देखता है और कहता है कि एक पक्षी। अब विचार क्या है? बच्चे की स्मृतियां पहले से भंडारित होती हैं, बच्चे में पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है, बच्चे ने अपने अनुभव बताने के लिए भाषा के कुछ उपकरणों का विकास कर लिया है। पहला सही, दूसरा सही, पहला तीसरा, पहला दूसरा तीसरा, या दूसरा, या फिर पहला दूसरा। कौन सा इसमें ऑप्शंस होंगे सही? जल्दी से बताइएगा। अगर एक बच्चा एक खिड़की के सामने से कौवे को देखता है और वो कौवा नहीं कह के केवल कहता है कि एक पक्षी उड़ रहा है, तो दोस्तों यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दूसरा। दो तीनों सही हो जाएंगे, तीनों चीजें ये बिल्कुल भंडारित हो चुकी हैं, प्रत्यय विकसित हो चुका है, बच्चे में कुछ भाषा का उपकरण भी विकास हो चुका है, ठीक है। अब आता है क्वेश्चन तीसरा, और तीसरा भी आईक्यू को चेक करेगा। फिर चौथे क्वेश्चन पर हम सिलसिले छोटे-छोटे क्वेश्चन पर चलते हैं। पहले कहता है कि कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को ऐसा क्या कहे कि उनके जो भीतर प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके। एक शिक्षिका क्या करना चाहिए भैया कि उनके भीतर जो है प्रेरणा को प्रोत्साहित कर सके। अब भैया यहाँ पर चार ऑप्शन हैं आपके। क्या चार ऑप्शन है? देखिएगा कि तुम उसके जैसा क्यों नहीं हो सकते, देखो उसने इसे एकदम ठीक कर दिया। काम जल्दी पूरा करो, तुम्हें एक टॉफी मिलेगी। मैंने कहा था टॉफी वाला कभी नहीं लेना है, ठीक है, टॉफी वाला कभी नहीं लेना है। तो क्या यहाँ पर हो सकता है? तो तीसरा है हमारा यह ऑप्शन, इसे करने की कोशिश करो और तुम सीख जाओगे। मैं सीख जो है, मैं सीखना विद्यार्थी की आंतरिक जो है प्रेरणा होती है। अब यहाँ पर जबकि किसी से पहले कार्य समाप्त कर प्रेरित करने में कार्य करने वाला व्यक्ति बाहरी प्रेरणा के रूप में कार्य कर रहा है। चलो इसे उसके करने से पहले समाप्त कर लो, तो क्या हो जाएगा? फटाफट यहाँ पर आंसर चाहिए आपका मुझे, बिल्कुल जी हाँ। तो तीसरे का आपने एकदम से लगा दिया होगा कि सर सही है, तीसरे का तीसरा ही होगा, क्योंकि इसमें लिखा है कि इसे करने की कोशिश करो और तुम सीख जाओगे। बहुत सारी चीज़ें क्या है सकारात्मक दी हैं। हमेशा सकारात्मक पॉइंट को देखना है आपको, नकारात्मक पॉइंट को मनोविज्ञान में नहीं देखना है। अब आते हैं मेन क्वेश्चन पर, और मेन क्वेश्चन से पहले आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। हम चाहते हैं आप एक सरकारी विद्यालय में अच्छी सीट प्राप्त करें, ठीक है। एक क्वेश्चन है चौथा आपके सामने कि दूसरे व्यक्ति के वाह व्यवहार की नकल क्या कहलाता है? सीखना कहलाता है, अनुकरण कहलाता है, या कल्पना कहलाता है, या फिर चिंतन कहलाता है। जी हाँ, बहुत सिंपल है, अगर थोड़ा सा दिमाग लगा दोगे तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा। अगर हम किसी का अनुकरण करके कोई काम करते हैं, जैसे हमने क्या बोला कि हमने एक हाथ मिलाया अपने दोस्तों से और एक तीसरा बच्चा वो हमें देख रहा था और वो भी अपने ही सहपाठी के साथ पहली बार हाथ मिला रहा है बिल्कुल मेरी तरीके से, तो वो क्यों सीखा? क्योंकि उसने मेरा अनुकरण किया, ठीक है। तो अनुकरण करके ही हम जो है व्यवहार में परिवर्तन करते हैं, नकल करते हैं, तो याद रखिएगा। यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इतना गजब का अधिगम का क्वेश्चन है, अधिगम स्थानांतरण वाला। कहता है कि यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? अगर कह रहे हैं कि पहले वाला जो ज्ञान है वो दूसरे, अब अब अगर हम कोई काम कर रहे हैं तो उसको सीखने में अगर वो मदद करता है तो वो क्या होता है? जैसे अगर साइकिल हमने सीख चुके हैं और हम अगर मोटरसाइकिल अब सीखना चाहते हैं तो भैया मोटरसाइकिल सीखने में कौन सा अनुभव हमें आ रहा है? साइकिल वाला अनुभव हमें कुछ मदद कर रहा है जिससे हम मोटरसाइकिल सीख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा दूसरा, ठीक है। अब यहां पर एक चीज याद रखना, अधिगम स्थानांतरण तीन तरीके के होते हैं। एक तो भैया होता है सकारात्मक, एक नकारात्मक, एक शून्य, ठीक है। तो याद रखना, अगर कोई मदद करे तो वो सकारात्मक, अगर यही काम बिगड़ जाए, मदद ना करे तो नकारात्मक स्थानांतरण, और अगर ना तो बिगड़े ना तो सही हो तो वो शून्य अधिगम। अभी एक क्वेश्चन और आगे मिलेगा। खैर अभी छठे क्वेश्चन पर चलते हैं। सीखी हुई बात को स्मरण कर रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को क्या कहते हैं? बहुत गजब का क्वेश्चन, एकदम से दिमाग पे बैठेगा और दिमाग कहेगा बिल्कुल सर सही हमारा, हमने सही कर दिया। क्या है? अरे सर बहुत सिंपल है।
कह रहा है कि सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता, यानी फिर वो असफलता को क्या कहते हैं? तो असफलता को भूल जाना विस्मृति कहते हैं दोस्तों। जी हाँ, बिल्कुल आप राइट जा रहे हैं, बिल्कुल सही, बिंदास, बहुत अच्छे। यहाँ पर हम आपके दिमाग को भी पढ़ रहे हैं, माना कि आप ये वीडियो बाद में देख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, परेशान बिल्कुल मत होना। अंतर्मुखी, जी हाँ, साथ में क्वेश्चन को लेता हूं। अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण यंग द्वारा किया गया, क्रेश्चनर द्वारा किया गया, सेल्डन द्वारा किया गया, स्प्रेंजर द्वारा। इस क्वेश्चन को नोट कर लेना, ये क्वेश्चन है आपके लिए कठिन, थोड़ा सा गलत हो जाता है, कोई बात नहीं। तो यहां पर अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी जो है व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का मतलब होता है पर्सनालिटी, और पर्सनालिटी जो शब्द होता है वो परसोना शब्द से लिया गया है, परसोना शब्द, ठीक है। और परसोना शब्द अगर पूछ दिया जाए इस परसोना शब्द का मतलब क्या होता है, तो आप कहोगे सर मुखौटा होता है, जो यूनानी शब्द है, ठीक है ना, याद रखना मुखौटा, यूनान में मुखौटा को पहनकर उनका जो है वो करते थे, रोल करते थे, रोल मॉडल करते थे, ठीक है ना, इसलिए व्यक्तित्व कहते हैं। अब व्यक्तित्व को चैप्टर मैंने पढ़ाया है, अनुवांशिकी वातावरण का भी पढ़ाया है, वो भी क्वेश्चन इसमें मिलेंगे, मतलब सारे क्वेश्चन मिल रहे हैं इसमें, ठीक है। तो यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यंग। तो दूसरा मार दीजिएगा अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया, यंग। इस क्वेश्चन को लिख लेना, नया क्वेश्चन है। आठवां क्वेश्चन गजब का क्वेश्चन है, सभी बहन सभी भाई इस क्वेश्चन को कर लेंगे और नहीं कर पाएंगे तो आज इसको जान लेंगे। कहते हैं कि उदाहरण, जी हाँ, निरीक्षण, जी हाँ, विश्लेषण, वर्गीकरण, नियमीकरण निम्नलिखित में से किस विधि के सोपान हैं? आप कहोगे सर बिल्कुल दिमाग में बैठ गया है, कुछ नहीं सर, इसमें तो कुछ था ही नहीं। अरे सर ये क्या है, आगमन विधि के हैं। क्या किसके सोपान हैं? आगमन विधि के सोपान है। उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण। आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि उदाहरण, निरीक्षण किसके सोपान है, तो आगमन विधि, याद रखना, और कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है। फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का जो आंतरिकरण होता है वो भैया इदम में होता है, अहम में होता है, किस में होता है, आपको बताना है। तो जी हाँ, बिल्कुल बहुत अच्छे जा रहे हैं आप। तो नौवें क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो दोस्तों हो जाएगा तीसरा, परा अहम, ठीक है ना। तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इस क्वेश्चन को नोट कर लेना। खैर मैं इस पर बाद में चर्चा कर लूंगा, अभी केवल अपने नंबर बस इतने बताते जाना कि हमारे सर पंद्रह, देखो यहाँ पर जो बच्चे पंद्रह भी सही कर रहे हैं तो बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं, ये सर आपका एग्जाम मेन एग्जाम नहीं है। अगर यहाँ पर आज सच बोल दोगे कि कमेंट बॉक्स में पंद्रह, अब दोस्तों क्या होता ना, कभी जब हम भी ट्राई करें मनोविज्ञान में तो हमारे भी थोड़ी ना तीस में तीस सही हो जाएंगे, बिल्कुल सर, क्योंकि मनोविज्ञान आईक्यू लेवल पे, क्योंकि कहीं ना कहीं हर टीचर क्या होता है पूरी तरीके से नॉलेज नहीं होती उसको। अगर कोई टीचर ऐसा कहता है कि हमें पूरी नॉलेज है तो बिल्कुल वो बेवकूफ़ है टीचर, क्योंकि पूरा समस्त भंडार जो है विश्व का वो किसी के अंदर नहीं है, कहीं ना कहीं कमियां हैं। निम्न में से कौन सा मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है? जी हाँ, अगर त्रिकोण की बात करें तो कह रहा है कि इन चार ऑप्शन में कौन सा भाग इसका नहीं है, तो ये क्वेश्चन आपके दिमाग पर डिपेंड करेगा।
तो दोस्तों इस दसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तीसरा, शिक्षण अनुभव जो है इसका भाग नहीं है, ये याद रखना, ठीक है। शैक्षिक उद्देश्य, मूल्यांकन, अधिगम अनुभव मूल्यांकन के त्रिकोण के भाग हैं, शिक्षण अनु, जो है अनुभव यहाँ पर नहीं हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन, गजब का क्वेश्चन है, क्रियात्मक अनुसंधान के महत्व के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। अभी क्वेश्चन डिसलेक्सिया से भी आएंगे, डिस्मोर्फिया से भी क्वेश्चन आएंगे, अभी इतना गजब का डिसलेक्सिया से क्वेश्चन आएगा, देखेंगे आप सही कर लोगे कि नहीं, थोड़ा सा कठिन होगा लेकिन कर लोगे। क्रियात्मक अनुसंधान के महत्व के बारे में निम्न में से, में से कौन सा कथन सही नहीं है, इस पर जाना, ठीक है, नहीं है। उपभोक्ताओं ही अनुसंधान करता है, उपभोक्ता ही अनुसंधान करता है, समस्याओं का हल शीघ्रता से प्राप्त हो जाता है, समस्याओं का हल अभ्यास में लिया जाता है और उसका मूल्यांकन नहीं किया जाता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। जी हाँ सर, बहुत बढ़िया, एकदम से बिंदास। तो ग्यारहवें का हो जाएगा चौथा, कोई नहीं है, बात बाकी यहाँ पर सभी सही हैं, ठीक है, याद रखना। तो वाता अब आते हैं, देखें आपने वातावरण जो हमने टेस्ट पढ़ाया था, लगवाया था, देखना कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो वातावरण अनुवांशिकता से क्वेश्चन जो हमने बताए थे, अब ये बताओ परिभाषा किसने दी है। बारहवें क्वेश्चन को अगर जो बच्चे यहाँ पर नई पहली वीडियो देख रहे हैं कोई बात नहीं है, वो नीचे लिंक मिल जाएगी, वो देख लें। और मैं इसको क्या करूँगा कि आपके एग्जाम के पहले मैं दोबारा रिवाइज कराऊंगा पूरा सिलेबस, ठीक है, मनोविज्ञान से लेके हर चीज़ का। तो वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, किसने कहा था? तो दोस्तों ये किसने कहा था? तो ये कहा था हमारे रॉस महोदय ने, रॉस महोदय ने कहा था, लेकिन इनसे ही मिलती जुलती परिभाषा थी एनास एनास्टसी की, ठीक है ना, एनास्टसी, एनाटासी भी लिखा जाता है और इसमें एनास्टसी ऐसे भी लिखते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार बच्चे के अधिगम की निर्योग्यता को पहचानता है। निर्योग्यता, निर्योग्यता की पहचान करता है, मतलब कैसे? मनोभाव का जल्दी जल्दी बदलना, यानी मूड को बदलना, मूड स्विंग्स, अपमानजनक व्यवहार, बी को डी, बाज को सा, इक्कीस को बारह लिखना, कम अवधान विस्तार और उच्च शारीरिक गतिविधि। तो कौन सी भैया ऐसी पहचान है जो बच्चे की निर्योग्यता को पहचान करता है? जी हाँ सर, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। मनोभाव का जल्दी जल्दी बदलना, बहुत सारे बच्चे इसको लगाए होंगे। जी हाँ सर, बिल्कुल आप गलत हैं। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर मनोभाव का अगर जिस बच्चे में जल्दी जल्दी बदलता है, माफ़ी चाहेंगे, तो क्या होता है कि यहाँ पर हो जाएगा मूड स्विंग्स, यानी मनोभाव उस बच्चे में निर्योग्यता है, ठीक है। अब आते हैं आपके ऊपर, देखते हैं कितना है आपके अंदर टैलेंट कि एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है, क्या देख सकता है? बिना किसी विशेष प्रावधान के उसे नियमित विद्यालय में डालना चाहिए, उसे शिक्षा नहीं देनी चाहिए, उसे अलग संस्थान में डालना चाहिए, आवश्यकता है विशेष प्रावधान करते हुए उसे नियमित विद्यालय में रखना चाहिए। तो आप देखो क्या होगा, बिना किसी वाला हटा दो, उसे शिक्षा नहीं देनी चाहिए, दोनों हटा दो ऊपर वाले, उसे अलग संस्थान में तो अलग तो भैया डाल ही नहीं सकते, नकारात्मक बात हो गई। तो चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा, विशेष प्रावधान करते हुए उसे नियमित विद्यालय में रखना चाहिए। बहुत बच्चे गलत भी कर रहे होंगे तो कोई बात नहीं यार, अरे बता बस देना कि कितना आपका सही है, अगली वीडियो में आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो सब्सक्राइब करें और लाइक करने में कंजूस कंजूसी मत किया करो, है ना। यहाँ पर आप ये भी पता चलेगा कि हम जब नौकरी लग जाएगी आपकी तो हम आपके लिए एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आप साफ आप जो है सभी सदस्य हमारे साथ में होंगे उस वीडियो में। और जब भी आप एक स्कूल प्राप्त कर लोगे तो हमें पूरा देश देखेगा कि भैया हमारी भी वीडियो चल रही है, हमें भी सिलेक्शन मिला था तो GURUJI WORLD में हमारी भी वीडियो है, है ना। तो ये ज़िंदगी भर वीडियो पड़ी रहेगी, आप परेशान मत होना, ठीक है। तो पंद्रह जो है, पंद्रहवां क्वेश्चन है कि सीखना क्या है। अब सीखना, सीखना भैया सीखने वाले के संवेगों से प्रभावित नहीं होता, संवेगों से क्षीण संबंध रखता है। सीखना सीखने वाले के संवेगों से स्वतंत्र है, सीखने वाले के संवेगों से प्रभावित होता है। याद रखो क्या है, दिमाग लगाओ, पाँच सेकंड आपको देते हैं। सीखना क्या संबंध, कैसा संबंध रखता है। तो फटाफट पंद्रहवें का आंसर क्या होगा? जी हाँ, बिल्कुल सही जा रहे हैं, एकदम सकारात्मक आंसर लगाएंगे। सीखने वाले के संवेगों से प्रभावित होता है। जी हाँ, यहाँ पर नकारात्मक की बात ही नहीं कर रहे हैं, क्षीण की बात नहीं कर रहे हैं, संवेगों से स्वतंत्र है, यहाँ पर भी इसकी बात नहीं कर रहे हैं। तो most suitable answer fourth number option is right answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन, गजब का क्वेश्चन है। आप सभी जानते हो कि डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया क्या होता है, लेकिन जो बच्चे नहीं जानते हैं वो मनोविज्ञान की प्लेलिस्ट देखें, पाँच मिनट में आप जान जाओगे, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन हमेशा आता है। अब देखिएगा क्या है, शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करता है और अक्सर जो है स्मृति का ह्रास हो जाता है। अब ये तो सिंपल है, लेकिन एक और आएगा, वो वाला क्वेश्चन नहीं है, ये वाला जो मैं कह रहा था थोड़ा सा कठिन है, लेकिन वो आगे आने वाला है बाईसवें तेईसवें नंबर पे, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा, अगर अक्षर को पढ़ने में कठिनाई, तो मैंने कोई ट्रिक बताई थी, अगर बच्चा लक्ष्य को लुक्स पढ़ता है तो भैया क्या हो जाएगा, डिसलेक्सिया, यानी पढ़ने में कठिनाई। मैंने उस पूरे चैप्टर को ट्रिक से करा दिया है, वो जरूर देखिएगा। सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार वाक्य हो सकता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो आपके चैप्टर में कभी कहीं आपने समावेशी शिक्षा को पढ़ा था? जी हाँ सर, वही मार दीजिए आंसर फटाफट। जी हाँ, सभी के लिए शिक्षा। तो दोस्तों सौरमंडल का अगर चैप्टर नहीं देखा है तो जरूर चैप्टर देखिएगा। सौरमंडल को एक ही वीडियो में खत्म करते हैं और एक ही वीडियो में हर टॉपिक को खत्म कर देते हैं। नीचे आपको पर्यावरण वाली लिंक में जाइएगा, उसमें मिल जाएगी। प्रवाह पूर्णता व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन। अब ये आपके दिमाग पर क्वेश्चन है। कहता है कि प्रवाहपूर्ण व्याख्या, मौलिकता अगर है, लचीलापन है, तो वो किसका गुण होता, किससे संबंधित होता होगा?
तो वो होगा भैया, अगर ये सभी है तो प्रतिभावान होगा, प्रतिभा होगी उसके अंदर। उन्नीसवां क्वेश्चन है कि अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। अरे सिंपल सा क्वेश्चन है सर, कह दो ये क्यों सर दे रहे हो, ये तो हमको रटा सा रखा है। अभिप्रेरणा मतलब जन्मजात तथा अर्जित प्रेरणा का वर्गीकरण होता है। Option number three right answer. अब देखते हैं कितना होगा। अभी मैंने सीखने का स्थानांतरण बताया था, कुछ बताया था मोटरसाइकिल साइकिल वाला। जी हाँ सर, कह रहे सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। आप कहोगे सर सकारात्मक भी होता है, आपने ये भी कहा था कि नकारात्मक भी होता है, आपने ये भी कहा था शून्य भी होगा, तो option number fourth is right answer, यानी फोर्थ हो जाएगा ये सभी। जी हाँ, तो 21 में अब तो बहुत ही कम क्वेश्चन बचे हैं। इक्कीसवां जो है क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? जी सर बिल्कुल, बहुत सिंपल सा है। आप कहोगे सर अंतर्दृष्टि सूझ का सिद्धांत किसने दिया था? कोहलर ने दिया था, बर्दीमर, ये किससे आते हैं? ये सर आते हैं गेस्टाल्टवाद से। जी हाँ सर, इक्कीस का क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। आप कहोगे सर ये तो आपने बहुत पढ़ाया है, ठीक है। और गेस्टाल्टवाद किन्हें कहते हैं? जब कोई समस्या का हल तब तक नहीं निकाल सकते जब तक समस्या दिखाई नहीं देती है। गेस्टाल्टवाद का एक स्टेटमेंट है, ठीक है। बहुत गजब। क्या आपको इस वीडियो से और भी लाभ हो रहा है, और भी क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो हमें नीचे अपना प्यार भरा कमेंट जरूर दीजिएगा। प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि आप सर कहोगे कि सर बहुत बार आता है। जी हाँ सर, यहाँ पर क्या होगा, बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने है जो कहता है कि प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को क्या कहते हैं? जी हाँ, आत्मसातीकरण या आत्मसातकरण कहते हैं। स्कीमा वाले चैप्टर में आपने पढ़ा होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। कह रहा है बुद्धि में भी भिन्न, प्रेरणा में भी भिन्न, अभिरुचि में भी भिन्न। तो भैया ये सिद्धांत किससे संबंधित है? व्यक्तिगत भिन्नता, बुद्धि के सिद्धांत से, वंशानुक्रम या फिर पर्यावरण से। अरे सर कह रहे हो इतने बड़े चिन्ह क्यों लगा रहे हो वीडियो में? अरे सर माफी चाहेंगे, कोई बात नहीं। यहाँ पर कह रहे तेईसवें का क्वेश्चन जो हो जाएगा वो व्यक्तिगत भिन्नता के कारण ही हम लोग सब अलग होते हैं, क्योंकि हम में अलग होंगे, आप में हमसे ज़्यादा गुण अच्छे होंगे, हम में थोड़े खराब होंगे, तो क्या होगा, सभी की बुद्धि भी अलग होती है, है ना। तो ये होगा व्यक्तिगत भिन्नता। ये वाला क्वेश्चन आ रहा है पच्चीसवां वाला, बहुत गजब का। वंचित समूहों के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ाने का जो है क्या अभिप्राय है? अरे सर आपने कहा था कि समावेशी शिक्षा कहीं है चैप्टर का? अरे सर बिल्कुल है, तो मार दीजिएगा समावेशी। अगर ऑप्शन में कहीं भी मिले समावेशी तो मार दो समावेशी शिक्षा। जी हाँ, एक और ट्रिक बताते हैं, अगर कहीं भी ऑप्शन में अगर आपको समझ में नहीं आ रहा क्वेश्चन और अगर वो चैप्टर कोई उसमें ऑप्शन है समावेशी शिक्षा से, तो समावेशी वाला ऑप्शन मार देना, ठीक है। तो ये आपका पचानवे परसेंट क्वेश्चन की संभावना होती है कि वो सही हो जाएगा, ठीक है, अगर उससे आ ही नहीं रहा है तो।
अब आते हैं, थोड़ा सा टफ है क्वेश्चन ये। कहता है कि एक बच्चा जो ग्रस्त है, किससे ग्रस्त है? सा को बाज पड़ता बा, बाज या न्यूक्लियर और अन न्यूक्लियर में अंतर नहीं कर सकता है, यानी सा और बाज में अंतर नहीं कर सकता है, न्यूक्लियर को इस टाइप में जो है अंतर नहीं कर सकता है। क्या मतलब है उस बच्चे का? अरे सर ये वही तो बच्चा है जो भैया सा को बाज पढ़ता होगा या फिर जो है अनक्लियर जो है न्यूक्लियर को करता होगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, डिसलेक्सिया हो जाएगा। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर ये तो यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं है। अरे सर यहाँ पर ऑप्शन डिसलेक्सिया ही होगा, ठीक है, परेशान बिल्कुल मत होना। 25 का तीसरा हो जाएगा राइट आंसर। दोस्तों अभी कुछ और क्वेश्चन बचे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, एंजॉय कर रहे हैं, आपको ऐसी सिंपल सी भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वैसे मेरी बोली बहुत स्ट्रांग है लेकिन मैं ऐसे बोल रहा हूँ इसलिए इसको आ, वैसे मत लीजिएगा, क्योंकि हम चाहते हैं आपके दिमाग में सारी चीज़ें सेट हो जाएं। सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि एक प्रभावी शिक्षक वह है जो क्या कर सकता है? कक्षा पर नियंत्रण, कम समय में अधिक सूचना, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित, दत्त कार्य को ध्यानपूर्वक जांचना। तो सत्ताईसवां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कह दो सर कि हम निगेटिव वाले थॉट सारे क्वेश्चन काट देते हैं, कक्षा पर नियंत्रण हटा दीजिएगा, ठीक है। दत्त कार्य को ध्यानपूर्वक जांचना, अरे सर ये कैसे है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मतलब मोस्ट सुइटेबल हमें आंसर जांचना है, मोस्ट सुइटेबल आंसर जो कर सकता है ये पूछा है। कम समय में अधिक सूचना देना, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित। जो विद्यार्थियों, देखिए हमेशा याद रखना, शिक्षक अगर आप बनने जा रहे हैं तो ऐसा ऑप्शन आपको लगाना है कि जो विद्यार्थी के पक्ष में हो और विद्यार्थी के प्रेरणादायक ऐसा कोई ऑप्शन अगर मिले तो वो लगाना है आपको, ठीक है। यही हमारी है मनोविज्ञान। हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ज्ञान के ऊपर है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड परिणाम था। तो ऑपरेशन जो ब्लैक बोर्ड परिणाम था वो भैया क्या था? वो भैया हमारा था 28 नंबर का क्या हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, राष्ट्रीय शैक्षिक योजना 1986 का, ठीक है, याद कर लेना, लिख लेना। विकास किससे बढ़ता है? जटिल से कठिन की ओर बढ़ता है, विशिष्ट से सामान्य, साधारण से आसान, सामान्य से विशिष्ट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और कराया भी है। तो 29 नंबर का हो जाएगा fourth option is right answer, सामान्य से विशिष्ट की ओर हमेशा ही आप जानते हो, रटा होगा आपको। अब एक बच्चे का क्वेश्चन, एक यहाँ पर एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा ब्लर होगा, थोड़ा मैनेज कर लेना है ना, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं तो वे बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित जो है क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम का युग्म सुगम बनाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? मतलब किसी के सहयोग की बात कर रहा है तो इसको क्या कहते हैं? आपको 5 सेकेंड में देता हूं थोड़ा सा पढ़ने के लिए।
तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर लगाइएगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा तीसवा क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है ये, ये पहला हो जाएगा सहयोग देना। क्या हो जाएगा? सहयोग देना हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। गेस्टाल्ट वाला तो समझी में आ गया होगा, अंतर्दृष्टि वाला है जो सिद्धांत, ठीक है, तो याद रखना, और जिसमें जो है उद्दीपक के बीच के संबंधों को अचानक समझने में होता है। तो यानी सारे कुछ कुछ जो है हम पढ़ा चुके हैं। और एक चीज़ मनोविज्ञान में बेहतर प्रयास करने के लिए नब्बे परसेंट जहाँ से क्वेश्चन आते हैं वो सिद्धांत से आते हैं, कोहलर, स्किनर, थॉर्नडाइक, मैस्लो का सिद्धांत, और इसके अलावा जो है अल्बर्ट बंडूरा का सिद्धांत से क्वेश्चन आते हैं, और पियाजे के सिद्धांत से संज्ञानात्मक विकास से तो बहुत ही क्वेश्चन आते हैं। उसकी तो मैंने दो वीडियो दस दस मिनट के हैं, ज़्यादा नहीं है, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, सिद्धांत सारे पढ़ लेना, ठीक है। मनोविज्ञान में बेहतर प्रयास करना इस बार सारे सारे नंबर मनोविज्ञान में, और हिंदी में पूरे में पूरे नंबर, और सभी जो है जितने भी चैप्टर हैं आप उनको देखिएगा, प्लेलिस्ट चेक करिएगा। वीडियो एंजॉय किया आपने, बस हमें इतना बताइए, अपना प्यार अपना जरूर, नए स्टूडेंट अपना परिचय जरूर दे दे कमेंट बॉक्स में। हमें ये बताइए जो है कितना कमेंट में आपका जो है नंबर रहा है इस क्वेश्चन में, तीस में कितना सही किया है, और साथ में हमें ये जरूर बताएं दोस्तों कि आपने एंजॉय किया है या नहीं। GURUJI WORLD आपके लिए फ्री एजुकेशन के लिए यहाँ पर करता है, कोई भी नोट्स आपके लिए पेड कोर्स वीडियोज़ नहीं लाता है, कभी भी शिक्षा को बेचने का काम नहीं किया गया है। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। एक चीज़ और याद रखिएगा, मूल मंत्र है हमेशा टेंशन को कम रखना है और खुश ज़्यादा रखना है, ठीक है ना। टेंशन कम, खुश ज़्यादा, और जितना ज़्यादा खुश उतनी जल्दी सिलेक्शन। जय हिंद, वंदे मातरम। सभी बहनों सभी भाइयों का बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में।